हालो नमस्कार दोस्ते एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हिंदुस्तानी ट्रिक पे तो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो रियल मिया स्टोर में आपका ओटीपी प्रोबलम था उस प्रोबलम को कैसे सॉल्व करें तो इस वीडियो को लाइक कर लेना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो फ्रेंट्स आज कि वीडियो में आपको बताएंगे कि जो काफी ज्यादा भाई का ओटीपी प्रोबलम होता था रियल में स्टोर में कि आप ओडर तो कर लेते थे बहुत ही मुश्किल से बट आपका आप लोगों को बहुत ही खराब लगता था फ्रेंट जैसे कि आप देख सकते यहां पर जैसे कि बाइना आव आता था फ्लेट सेल में उसके बाद चेकाउट कर लेते थे उसके बाद आपका यहां पर पैमें मेताड़ आ जाता था तो सी ओ डियाफ कैस अन डिलेवरी लिए वह OTP नहीं आता था, simply तो cash on delivery पर आप यहां किलिक करते थे, तो आपका जो यहां पर OTP का एक option आता है, देखे, get verification code में आप किलिक करते थे, बट आपका OTP नहीं मिलता था, प्रियांट, काफी ज़्यादा भाई का problem यह देखने को मिला, और मेरे वीडियो के नीचे comments बहुत स सारे आते थे कि बाई, real me store में OTP problem का कुछ solution करो, OTP नहीं आता मेरे ID पे, मेरे क्या हो गया है, तो बहुत सारे इसे comments देखने को मिल रहते हैं, तो मैं इसी के regarding इस वीडियो को लेका है, जिसकी मदद से आपको OTP problem solve हो जागा, तो simply friends, आपको करना क्या है, आपको जियो नंब नहीं डालना है, ओके, आपको address में जियो नंबर नहीं डालना है, simply, और आपको account भी जियो नंबर से नहीं बनाना, अगर आप जियो नंबर से एकांट बनाये हो, तो आप जियो नंबर से एकांट नहीं बनाईएगा, आप दूसरे नंबर से एकांट बनाईए, रियल में स् से नहीं बनाना अगर आप जीओ नंबर से बनाते हैं तो आपका ओटीपी नहीं आगा फ्रेंड्स क्योंकि एही प्रोब्लम है ओके तो इसका एक आपको जान लीजे क्योंकि बहुत ही यहां पर मुश्किल से ओडर होने के बाद लास्ट प्रोसेस में आपका अगर नहीं होता है तो बहुत ही बुरा लगता है आपको पसंद आया होगा और आपके लिए काफी ज्यादा यूजफूल रहा होगा तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो फिलीज एक लाइक कर दीजेगा और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राब करके बेल आकन को प्रेस कर लीज़ेगा क्योंकि इस चैनल पर आपको बुग